आपको सीधे लखनऊ लिए चलते हैं, जहाँ पर बसपा सुप्रीमो मायावती प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
देश की जनता के सामने आ सके। लेकिन इसके साथ ही यहाँ मैं ये भी ज़रूर स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि यदि केंद्र की सरकार देश व जनहित में भारतीय संविधान के मुताबिक सही व उचित फैसले लेती है तो हमारी पार्टी फिर दलगत राजनीति से ऊपर उठकर केंद्र सरकार का ज़रूर समर्थन करेगी। और ख़ासकर जम्मू कश्मीर के मामले में हमने धारा 370 को लेकर इसी सोच के आधार पर ही केंद्र सरकार का समर्थन भी किया था। और वैसे भी ये फैसला हमारी पार्टी ने बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सोच के आधार पर चलकर ही इसे भारतीय संविधान के हिसाब से ही अपने देश की एकता व अखंडता को ध्यान में रखकर ही लिया है, जिसको लेकर खासकर कांग्रेस में इनकी सहयोगी पार्टियाँ अब इसकी आड़ में हमारे विरुद्ध तो पूरे देश भर में ज़बरदस्ती मुसलमानों को, खासकर मुसलमानों को गुमराह करने में लगी हैं। और यदि धारा 370 को लेकर हमारा नज़रिया कुछ और होता तो फिर आज हमारी पार्टी केंद्र सरकार के लाए गए नागरिकता संशोधन विधेयक के विरोध में खुलकर खड़ी नहीं होती। इसके साथ ही केंद्र सरकार द्वारा जहाँ तक एससी एसटी के आरक्षण को फिर से 10 वर्ष और बढ़ाने का सवाल है तो इसका तो हमारी पार्टी स्वागत करती है, लेकिन इसके साथ साथ हमारी पार्टी केंद्र की सरकार से ये भी आग्रह करती है, अनुरोध करती है कि इन वर्गों का पिछले काफ़ी वर्षों से आरक्षण का कोटा अधूरा पड़ा है। अभी तक भी किसी भी राज्य में ना राज्य स्तर की नौकरियों में, ना केंद्र स्तर की नौकरियों में इनका आरक्षण का कोटा पूरा नहीं हुआ, अधूरा पड़ा है। तो ये जो इन्होंने फैसला लिया है इसका तो हम स्वागत करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ तो केंद्र की सरकार को ये भी चाहिए कि पूरे देश में विशेष अभियान के जरिए तो केंद्र सर, सरकार की नौकरियों में और राज्यों की जो नौकरियों में, राज्य स्तरीय जो नौकरियों में जो इन वर्गों का आरक्षण का कोटा अधूरा पड़ा है तो उसे जल्दी से जल्दी पूरा कराएँ। और इतना ही नहीं तो पिछले कुछ वर्षों से मैं ये देख रही हूँ कि बड़े पैमाने पर चाहे केंद्र की सरकार हो या राज्य की सरकार हो तो बड़े पैमाने पर ये अपने सरकारी कार्य प्राइवेट सेक्टर को दे रहे हैं, जबकि प्राइवेट सेक्टर में इन वर्गों के लिए आरक्षण की व्यवस्था उपलब्ध नहीं है। तो ऐसी स्थिति में केंद्र की सरकार को चाहिए ऐसा कोई भी फैसला लेने से पहले प्राइवेट सेक्टर में इनके लिए आरक्षण की व्यवस्था का ज़रूर प्रबंध करना चाहिए। ये भी मेरा केंद्र की सरकार से ये कहना है। कहने का तात्पर्य ये है कि हमारी पार्टी चाहे केंद्र में कांग्रेस पावर में रही हो, चाहे वर्तमान में बीजेपी, तो हम किसी भी पार्टी की सरकार में हम लोग केंद्र में शामिल नहीं हुए, लेकिन हमने हमेशा कांग्रेस को भी और बीजेपी को भी यही कहा, बाहर से समर्थन, हम बीजेपी को तो समर्थन नहीं दे रहे, लेकिन हमने केंद्र में कांग्रेस को समर्थन दिया था और उनको कहा था कि जो देश और जनहित के मुद्दे हैं आप उनको ध्यान में रखकर काम करेंगे तो हम आपका समर्थन करेंगे, नहीं तो हम आपका विरोध करेंगे। यही बीजेपी के मामले में हमारा स्टैंड है। यदि वो देश और जनहित में यदि कोई भी वो फैसला लेते तो हम उसका ज़रूर समर्थन करेंगे, और यदि वो ऐसा कोई फैसला लेते हैं किसी भी विधेयक की आड़ में जो संविधान के मंशा के बिल्कुल विरुद्ध हो या किसी मजहब के, किसी धर्म के मानने वाले लोगों के खिलाफ हो या किसी जाति के खिलाफ हो या इससे देश में जो, जो इससे ऐसा लगता है कि देश बट रहा है धर्म के आधार पर, ऐसा कोई फैसला यदि केंद्र की सरकार लेती है तो मैं समझती हूँ कि हमारी पार्टी बिल्कुल भी उसके पक्ष में नहीं रहेगी, उसका डटकर विरोध करेगी। इसलिए जो भी काम चाहे कांग्रेस ने सत्ता में रहते हुए किया हो, यदि गलत काम किया हमने उनका भी विरोध किया, और आज हम बीजेपी का भी विरोध कर रहे हैं इस विधेयक को लेकर। 370 वाले से हम लोग बिल्कुल उनकी बात से सहमत थे, क्योंकि जो जम्मू कश्मीर है तो वो देश का अभिन्न अंग है और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने अपने जीते जी जब ये 370 वाली धारा की बात आई तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कांग्रेस को, पंडित नेहरू को ये कहा था कि हम आपकी इस बात से सहमत नहीं हैं, क्योंकि वो लोग नहीं चाहते थे कि देश का कोई हिस्सा वो अलग माना जाए।
और, और इन्हीं की वजह से, कांग्रेस और पंडित नेहरू की वजह से ही तो जम्मू कश्मीर में पिछले काफ़ी वर्षों से बड़े पैमाने पर वहाँ पर लोग मारे जा चुके हैं आतंकवादी गतिविधियों की वजह से। तो मैं समझती हूँ कि यदि शुरू में केंद्र, यदि शुरू में कांग्रेस पार्टी और पंडित नेहरू ये सही फैसला ले लेते और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की बात मान लेते तो शायद जे एंड के का इतना बुरा हाल नहीं होता। कहने का तात्पर्य ये है कि चाहे कांग्रेस है, चाहे बीजेपी या अन्य और कोई पार्टी है, चाहे वो केंद्र की सरकार का मामला, राज्य सरकार के मामला है, यदि वो देश और जनहित में सही फैसला लेते हैं, धर्म निरपेक्षता के आधार पर लेते हैं, सभी जातियों का सम्मान करते हैं, सभी धर्मों का सम्मान करते हैं और उसके बीच में कोई राजनीति नज़र नहीं आती है, तो हम ज़रूर उनका समर्थन करते हैं, चाहे कांग्रेस पावर में रही हो या अब वर्तमान में बीजेपी। तो कहने का तात्पर्य ये है कि अभी हाल ही में, अभी हाल ही में जो इन्होंने कैबिनेट के थ्रू, अब ये संसद चल रहा है, ये लाएंगे, तो कैबिनेट के थ्रू जो उन्होंने नागरिकता संशोधन विधेयक जो ये लोगों इन्होंने जो मंजूर किया, कैबिनेट ने पास किया, इसको मैंने स्टडी किया है। इन्होंने ये इसको ठीक ढंग से इस बिल को तैयार नहीं किया है, इसमें बहुत कमियां हैं और ऐसा लगता है कि ये विभाजनकारी है और असंवैधानिक है। इसलिए केंद्र की सरकार को ये चाहिए कि इसको संसद में लाने की बजाय पहले पार्लियामेंट्री कमेटी को भेजे, दोनों हाउस के जो विभिन्न पार्टियों के नेता हैं वो उसमें बैठे, इसके ऊपर विचार विमर्श करें और सही त-, और जब के विचार विमर्श करके देश और जनहित में सभी धर्मों को ध्यान में रखकर, भारतीय संविधान को ध्यान में रखकर तब इस विधेयक को लाना चाहिए, जल्दबाजी इसमें नहीं करनी चाहिए। तो मैंने अपनी पार्टी की प्रतिक्रिया इस संबंध में तो आप लोगों के माध्यम से मैंने पूरे देशवासियों के सामने रखी है। धन्यवाद।
तो नागरिकता संशोधन बिल विभाजनकारी बसपा सुप्रीमो मायावती की तरफ से तमाम बातें, तो बिल को संसदीय कमेटी के पास भेजा जाए। बिल के मौजूदा स्वरूप के साथ बीएसपी नहीं है, जबरदस्ती बिल को थोपा ना जाए और अब इस बिल को संसदीय कमेटी को सौंपना चाहिए। तो बीएसपी विभाजनकारी नीति के खिलाफ है। हमने 370 पर सरकार का साथ दिया और अब सरकार को नागरिकता संशोधन बिल को लेकर पुनर्विचार करना चाहिए, जबरदस्ती इस बिल को लोगों पर थोपा ना जाए। वहीं उन्होंने एससी एसटी आरक्षण को 10 साल बढ़ाने का स्वागत किया। तो नागरिकता संशोधन बिल को लेकर मायावती का ये बड़ा बयान, उन्होंने कहा कि ये विभाजनकारी है और इस पर सरकार को पुनर्विचार करना चाहिए। तो साथ ही उन्होंने article370 पर जो बड़ा फैसला सरकार ने लिया उसका समर्थन की बात कही। तो साथ ही उन्होंने कहा कि विभाजनकारी नीति को, नीतियों का साथ बीएसपी कभी नहीं देगी। तो बीएसपी विभाजनकारी नीति के खिलाफ है। तो बसपा सुप्रीमो मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नागरिकता संशोधन बिल को लेकर ये बयान दिया कि ये बिल विभाजनकारी है, जिस पर सरकार को पुनर्विचार करना चाहिए।